बड़ी खबर आ रही है मुंबई से जहां सुशान केस से जुड़े तीन चहरे CBI पूछताच के रिए डियाडियो गेस्टाउस पहुँच चुके हैं अभी तक सिधार्थ पिठानी, नीरज और सैमुल मुरांडा तीनों पहुच चुके हैं जिन से पूछताच शुरू हो गई है और ये माना जा रहा है कि किसी भी वक्त रियाड चक्रवर्ती भी वहां पहुँच सकती है और CBI रियाड चक्रवर्ती से पूछताच का राउंड टू शुरू करेगी कल तस घंटे तक रियाड से पूछताच हुई थी दियाडियो के गेस्ट हाउस के बाहर अब हल चल और बढ़ चुकी है मुंबई पुलिस की एक टीम दियाडियो गेस्ट हाउस के बाहर आज खास तोर पर तैनात कर दी गई है मुंबई पुलिस की महिला अधिकारी भी वहां पर मौझूद है और माना ये जा रहा है कि कल रात रिया की शिकायत के बाद के मीडिया से उन्हें परिशानी हो रही है मुंबई पुलिस की टीम वहाँ पर तैनात की गई है हाला कि अब इस मामले ने राजनीतिक रंग भी ले लिया है बीजेपी के नेता रामकदम का आरोप है कि रिया आखिर सीबी आई की पूछताच के बाद मुंबई पुलिस के दफ्तर में क्यों पहुची क्या सांटगाट है महराज सरकार और रिया के बीच में और जवाब में कॉंग्रेस की तरफ से भी आरोप लगा दिया गया कि संदीप सिंग बीजेपी दफ्तर में फोन क्यों कर रहा था उसकी क्या सांटगाट है बीजेपी से और उसका हंडलर कौन है बीजेपी में तो एक तरफ सीबी आई की पूछताच दूसरी तरफ उसके समनांतर राजिनीतिक आरोप प्रत्यारोप का दौर राजिनीतिक फायदे के लिए केस को दबाने और राजिनीतिक फायदे के लिए मामने को तूल देने के आरोप एक तरफ है और दूसरी तरफ रिया चक्रवर्ती, सैमुल मिरांडा, नीरज सिंग, सिदर्थ पिठानी और रिया के भाई शौविक से पूछताच आज दूसरा राउंड होगा, कल दस घंटे की पूछताच के बाद फिर से रिया चक्रवर्ती को आज बुलाए गया है इस इंटरोगेशन के लिए शमस तायर खान वहाँ पर मौजूद है जहां डिया डियो गेस्टाउस में अंदर रिया चक्रवर्ती से पूछताच होनी है अगर कोई जाकर पुलिस प्रोटेक्शन मांग रहा है और ये बता रहा है आरोपी होने के बावजूद शमस कि उसे दिक्कत हो रही है मीडिया ग्लेर की वज़े से तो क्या ये आरोप लगा जा सकता है कि सी बी आई ने जो कुछ पूछा था ये जाके बता रहे है मुंबई पुलिस के दफ्तर में देखिए वही चीज है कि आप अगर किसी केस में राजनीती को उतार आते हैं किसी तमाम बाते हैं जिसके उपर आपको रोक नहीं लेकिन मैं आपको बताओं कि कल रात को जो कुछ हुआ मुनीश पांडे हमारे जो सही होगी है इनकी भी रात को ही बात हुई थी इस टीम में एक नुकर प्रशाद हैं सीबी आई की एसबी उनके सामने रिया चक्रवर्ती ने वाकाइदा एक शिकायच तीचर क्या कुछ पाता पुरी डिटेल में बहुत एहम बात है यह जरूर सुनिएगा आप रोहित जब रिया चक्रवर्ती ने एक चीज गही थी कि मेरा हरास्मेंट हो रहा है उसके बाद बाकी सारी की दोई उसके बाद क्या होगा जो सारी बात ही तीचर को आप में जो सूत्र बता रहे हैं कि एक अधिकारी ने बताया कि अगर हमें हैरेस करना रहता तो हम आपको पटना बुला सकते थे लेकिन हमें पता है कि वहाँ पर आप सुरक्षित नहीं रहेंगे और इसी वज़े से हम यहाँ पर आपसे पूछताच कर रहे हैं और जो जानकारी मि उनके परिवार को दिक्कत हो रहे हैं कि जब लगातार मीडिया वाले उनके घर में घुसने की कोशिश कर रहे हैं तो एक खत्रा रहता है इसी वैसे कल उन्हों शिकायत की और थोड़ी देर में यहाँ पर आने वाले हैं इने खुद भी यह पहल ली कि आप रिया चक्रवर् करने हैं और यह सिक्यूरिटी थोड़ी देर में उनको मिल जाएगी और वो सिक्यूरिटी के साथ में यहाँ पर आ जाएंगी और शम्स वहाँ पर घर पे दो पुलिस की गाड़ी पहुच गई है और पुल मिलाकि कोशिश चेही है कि रिया चक्रवर्ति जब यहाँ पर करता है वो यह थी कि रिया ने पुच्तात के दौरा ने ये कहा था कि मेरा देश्म करता है तो एक अफसर ने चलंको परेशानी करना होता तो और मुंबैी नहीं आकर आप से पुच्तार करते हैं